So guys, काफ़ी ज़्यादा पढ़ने के बाद भी मार्क्स नहीं आते एंड जितने भी मॉक टेस्ट देने के बाद कम मार्क्स आते हैं तो गाइस उससे बंदा डिमोटिवेट होता है। सो गाइस, आज की वीडियो का टॉपिक है how to prepare properly for any chapter. So guys, किसी भी चैप्टर को प्रॉपरली कितना टाइम लगता है करने के लिए, बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स। अगर मान लो आपने बायो का कोई सा भी एक चैप्टर लिया है तो उसको प्रॉपरली कंप्लीट करने में मैक्सिमम कितना टाइम लगेगा। सो गाइस, प्रॉपरली कंप्लीट करने में twenty to twenty five days लगेंगे, लेकिन अगर उससे जल्दी निपटाना है, अगर आप में पोटेंशियल है, आप जल्दी कैपेबल हो आप करने के, तो गाइस आप टेन टू फिफ्टीन डेज़ में भी एक चैप्टर को प्रॉपरली निपटा सकते हो। सो गाइस, सबसे पहली बात ये आती है कि चैप्टर स्टार्ट कैसे करें। मतलब आपने या तो किसी कोचिंग लगाई होगी या तो पी डब्ल्यू मैक्सिमम जो आ, मैंने देखे स्टूडेंट्स फिजिक्स वाला, मतलब बहुत फेमस सर है, तो मतलब मैनेज करना बहुत सारी चीज़ें होती हैं एंड बहुत सारी चीज़ों को हैंडल करना पड़ता है। सो गाइज़, आपको प्रॉपरली चैप्टर कंप्लीट करने के लिए मैक्सिमम टेन टू फिफ्टीन डेज़ लगेंगे। प्लस आपको वो टेन टू फिफ्टीन डेज़ में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, एकदम एक्यूरेट सारी चीज़ें बताऊंगा। सबसे पहले गाइज़ मेरा एक्सपीरियंस रहा है इस चीज़ में, क्योंकि गाइज़ मुझे पहले बायोलॉजी में बहुत कम मार्क्स आते थे। स्टार्टिंग के two two to three mock test में मेरे बहुत ही बेकार मार्क्स गए थे, लेकिन अभी जिस जिसे मैंने अपना शेड्यूल चेंज किया, जैसे जैसे मैंने अपनी पढ़ने की स्ट्रेटजी चेंज की, गाइस मेरे मार्क्स नेक्स्ट लेवल आने लगे। थ्री सिक्सटी आउट ऑफ मेरे को थ्री हंड्रेड अबव प्लस मार्क्स आने लगे बायो में। सो गाइस, मैं पहले क्या गलती करता था एंड अब क्या नहीं करता हूँ, ये सारी चीज़ मैं आपसे शेयर करूँगा। उससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना। सो गाइस, सबसे पहले मैं क्या करता था कि मैं बायोलॉजी की बुक उठाता था, N C E R T reading start करता था, मेन पॉइंट्स अंडरलाइन करता था, वहाँ से एम सी क्यूज़ निकालता था, पर पैराग्राफ से एक एम सी क्यू देखता था क्या एम सी क्यू बन सकता है एंड वो एम सी क्यू स्ट्रेट बनाता था। प्लस वो सारे एम सी क्यू एक नोटबुक में लिखता था। गाइस, वो नोटबुक में एम सी क्यू लिखना मेरी बहुत बड़ी मिस्टेक थी, क्योंकि उतना टाइम नहीं रहता था और मैं वो टाइम वेस्ट कर देता था एम सी क्यू लिखने में। सो गाइस, वो लिखने की ज़रूरत नहीं थी, वो मेरी पहली मिस्टेक थी। उसके बाद एम सी सो गाइस, उसके बाद प्रॉपरली आप हर एक मतलब आप जो चैप्टर प्रिपेयर कर रहे हो उसको प्रॉपरली पूरा कंप्लीट एन सी ई आर टी पढ़ने के बाद प्रॉपर उसके अंदर जितने भी एम सी क्यूज़ बन सकते हैं, आपने जितने एम सी क्यूज़ आपसे बन रहे हैं आपने ढूंढने, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको एक बुक परचेज़ करनी है। अकॉर्डिंग टू मी आप एम टी जी परचेज़ कर सकते हो अगर मैं प्रेफर करूँ तो, नहीं तो गाइज़ अगर आप प्रेफर नहीं कर सकते बुक परचेज़ करना तो गाइज़ आप कोई सा भी आपके पास जो भी मॉड्यूल है उससे आप एन सी ई आर टी के लिए जो बेस्ट होती है, मतलब M C Q solving book, वो एम टी जी होती है। लेकिन आपके पास जो भी मॉड्यूल रहेगा क्वेश्चंस क्वेश्चन होते हैं गाइस, प्रैक्टिस करना मायने रखता है। सो गाइस, आप जो भी आपका जो भी मॉड्यूल है आप उसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। मिनिमम पर चैप्टर के लिए आपको five hundred to six hundred question solve करने हैं। आप किसी भी सोर्स से करो, पी डब्ल्यू के सोर्स से करो या किसी भी सोर्स से करो, बट क्वेश्चन सॉल्विंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
और यही मेरी सेकंड मिस्टेक थी जो मैं पहले नहीं करता था। पहले मैं अंडरलाइन करता था बुक में जो भी मेन मेन पॉइंट्स है एम सी क्यूज़ बनाता था एंड एग्ज़ाम से जाने से पहले वो बुक के एम सी क्यूज़ जो मैंने बनाए उनको पढ़ के मैं चले जाता था। सो गाइज़ वो मेरी बहुत बड़ी मिस्टेक थी एंड वैसे गाइज़ मेरे बहुत कम नंबर आ रहे थे, लेकिन गाइज़ मैंने बाद में पर चैप्टर को मैक्सिमम टू मैक्सिमम 500 तो एम सी क्यू सॉल्व करनी ही है एंड मिनिमम 300 200। तो गाइज़ मैंने एक एग्ज़ाम में बस ये स्ट्रेटेजी फॉलो की एंड मेरा जो रिजल्ट था वो काफ़ी अच्छा रहा था। आउट ऑफ थ्री सिक्सटी बायो में मेरे थ्री ट्वेंटी फोर कुछ आए थे एंड उसके बाद से मैंने गाइज़ ये स्ट्रेटेजी फॉलो की है एंड बहुत अच्छा रिजल्ट है। सो गाइज़ किसी भी चैप्टर को परफेक्टली करने के लिए जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो क्वेश्चन सॉल्विंग ही होती है। चैप्टर अच्छे से कर लो एंड उसके बाद जितने भी क्वेश्चंस बन रहे हैं उस उनको सॉल्व करो, और जो नहीं बन रहे ना गाइस उनको एक डाउट नोटबुक अलग बना के रखो। उस डाउट नोटबुक में आपने जो भी मिस्टेक्स की उनको लिखो एंड उससे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है गाइस। मैं भी वही फॉलो करता हूँ। हमारी यहाँ मतलब जो मैं जिस कोचिंग में पढ़ता हूँ यहाँ पे पर संडे मॉक टेस्ट होती है एंड मॉक टेस्ट में मैं जहाँ जहाँ मिस्टेक करता हूँ मैं वो सारे मिस्टेक एक मेरे मिस्टेक नोटबुक में लिख देता हूँ, जिससे गाइस क्या होता है कि मैं समझ जाता हूँ कि मैंने यहाँ मिस्टेक की एंड अगली बार मुझे कहाँ मिस्टेक नहीं करनी है। सो गाइस यही कुछ टिप्स थी जिससे कि मेरा रिजल्ट सुधरा, आपका भी सुधर सकता है। आप फॉलो करके ट्राई करना। अगर आपका रिजल्ट सुधरता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि स्ट्रेटेजी कैसी लगी। सो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.